हेलो दोस्तों, नमस्कार। आइए मैं आप लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपने Traders Bar stock market YouTube channel में। ठीक, लो, ठीक है। और जो लोग फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं वो सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिएगा, ठीक है। और ये मेरा दूसरा चैनल है तो इसको भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन जरूर इन कर लीजिएगा। फेसबुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में है नोटिफिकेशन के लिए, उसको भी फॉलो कर लीजिएगा, जिससे क्या है कोई नोटिफिकेशन आपको जल्द प्राप्त हो जाए। दोस्तों ऐसा है कि हम लोग जो है ना, हम लोग जो हैं वो काफ़ी पैनिक स्थिति में भी अपने संतुलन को बनाए रखते हैं डिसिप्लिन के माध्यम से। और फिर क्या होता है, वही होता है कि हर बार की तरह आप लोग प्रॉफिट बुक करते हो और फिर आनंद की प्राप्ति करते हो, ठीक है। समस्या वो नहीं है, समस्या ये है कि जब कोई मेरे से पूछता है कि सर आप ये बताइए क्या निफ्टी खरीदने का सही समय है, तो मैं उनसे ये पूछना चाहता हूँ, बड़ी समस्या होती है ये क्वेश्चन जब कोई पूछता है कि सर क्या ये मैं खरीद लूँ, तो मुझे ये बता दीजिए कि कोई ऐसा कोई मतलब कारण बता दीजिए कि नहीं खरीदें। तो आप बोलोगे सर टॉप पे है। अरे तो टॉप पे है तो कौन बोला आपको कि पूरा खरीदने के लिए, छोटा सा खरीद लीजिए, भरोसा अपने आप हो जाएगा। देखिए सर बात वो नहीं है, बात है भरोसे की। अगर जिस जगह भरोसा नहीं है ना, वो संबंध ज़्यादा दिन नहीं चलता, चाहे किसी चीज़ का हो, है ना। जहाँ आपको भरोसा होता है, एतबार होता है, जहाँ आपको लगता है कि नहीं यार यहाँ पर धोखा नहीं है, पैसा बन जाएगा, फिर पैसा कोई मायने नहीं रखता, पैसा ऑटोमेटिक आ जाता है और ऑटोमेटिक लग जाता है। हाँ, ये डिसिप्लिन का मतलब ये हो गया कि अब मान लीजिए कोई खरीदना चाहता है, निफ्टी खरीदना चाहता है, चाहे बैंक निफ्टी खरीदना चाहता है, उसके पास टोटल पूंजी पचास हज़ार है, तो क्या तो एक बार में अगर पचास हज़ार लगा देगा तब तो वो गलत किया ना सर। ये चीज़ समझिए, उसको यहाँ पर ही वो पाँच हज़ार लगाए, सब ईटीएफ में दो चार गो ईटीएफ में डाले, थोड़ा थोड़ा कुछ पैसा बचा के रखे और फिर उसमें लगाए। देखिए पैसा हमेशा पास में थोड़ा सा आपको एक्सपेयर होना चाहिए, क्या पता कौन सा गिरावट आपको अपॉर्चुनिटी के रूप में आएगा वो आपको नहीं पता रहेगा। अचानक से एक गिरावट आएगा जो कि आपको एकदम धड़ाम से मौका दे देगा दस से बीस परसेंट बनाने का, विद इन वन वीक में सब कवर हो जाता है, ठीक है। इसीलिए हर चीज़ को आदमी नहीं बोल सकता है, भावना भी समझिए। शेयर मार्केट में है, भावना नहीं समझिएगा, भाव ज़िंदगी भर वो देखते रह जाइएगा, वो नहीं समझ पाइएगा। तो भावना समझिएगा, समझे ना, तभी भाव समझ में आएगा। तो उसी तरह है कि इसीलिए मैं इस चीज़ को भी कवर कर लिया कि कई लोग पूछते हैं कि सर क्या करें नहीं करें, तो वो चीज़ मैं बता दिया भाई वो क्या करना नहीं करना वो आपका ऊपर है, मैं अपना दिखा सकता हूँ। आप मेरे से बोलिएगा सर आप इसमें क्या कर रहे हैं, तो हम बताएंगे अरे भाई हम खरीद के रखे हैं, छोटे लगा रखे हैं, मेरा तीस हज़ार का लॉट है तो मैं पंद्रह हज़ार का हम लगा रखे हैं निफ्टी में, चाहे पंद्रह हज़ार बैंक निफ्टी में लगा रखे हैं, पंद्रह हज़ार हम बचा के रखे हैं कि मान लीजिए यहाँ से बड़ा गिरावट हो जाता है, यहाँ से पाँच परसेंट ठक से कटता है तो हम नेक्स्ट लॉट लगा देंगे, उसके बाद फिर पाँच परसेंट गिरता है तो फिर हम नेक्स्ट लॉट लगा देंगे। मान लीजिए आई का हम यहीं खरीद लिए, सपोज करिए कि यहाँ हम आज खरीद लिए, मान लीजिए बत्तीस पे खरीद लिए, है ना, स्टॉप पे है आज, मतलब एक बात हम कह रहे हैं, और यहाँ से पाँच परसेंट टूट गया, देखिए हम कैसे डिसिप्लिन करते हैं। मान लीजिए लाइफ टाइम हाई पे चल रहा है और यहाँ अभी ये तो नहीं चल रहा, आईटी तो नहीं चल रहा है, अब यहाँ पर ही हम कुछ भी खरीद लिए फर्स्ट लॉट, अभी पाँच परसेंट टूट गया तो हम इसको एसआईपी थोड़ी करेंगे, हम यहाँ सेकंड लॉट लगाएंगे, फिर यहाँ से पाँच परसेंट टूट गया तो फिर हम थर्ड लॉट लगाएंगे। जब मार्केट साइडवेज होगा तब हम अपने जो फर्स्ट लॉट है वहाँ से उसको खींच के नीचे लेके आएंगे। जो अपना मान लीजिए मेरा तीस हज़ार का है एक लॉट का साइज, तो हम तीस हज़ार उस समय उसको पंद्रह हज़ार जो बचा वो धीरे धीरे एस I P करके उसको नीचे लेके आएंगे, थोड़ी ऊपर छोड़ देंगे पार्किंग में, ना ना खींच के नीचे लाना है, घर में तो लेके आएंगे ना प्रॉफिट। तो वो बात है, बड़ा पैसा एक जगह नहीं लगाना, नहीं तो गलती करोगे आप। आशा करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। तो देखिए आईटी, आईटी में बात करने से पहले चार्ट पे चलते हैं। ये आईटी का चार्ट है, पहले भी दिखाए हैं, अभी भी दिखा रहे हैं, कोई कुछ बड़ा नहीं है, कोई कुछ नहीं है, है ना, ठीक है। एकदम यहाँ भी रेसिस्टेंट खाया, फिर यहाँ भी रेसिस्टेंट खाया, अब यहाँ रेसिस्टेंट खाया, तो तनिका तनिका ऊपर हो रहा है। अब यहाँ से यहाँ गिरा, यहाँ से यहाँ गिरा, और अभी यहाँ से गिर के यहाँ आया। बड़ा मुश्किल हुआ था उस दिन मेरे को इस चीज़ को समझाने में। देखिए हम तो समझ जाते हैं, लेकिन जो आप पे भरोसा करते हैं, आप पे जिनका एतबार है, बस उनका ना भरोसा को कायम हम आजीवन रख पाए ना, यही मेरे लिए बहुत बड़ी बात रहेगी। तो इसीलिए मैं नहीं चाहता हूँ कि, कि देखिए ऐसे ही मार्केट में बहुत घूम रहे हैं, है ना, तो समझ लीजिए हम लोग वैसा नहीं है। अगर रहते हैं तो अभी तक आप लोगों को अनुमान लग जाता है। इतने एक साल डेढ़ साल से चैनल बना रहे हैं ना सर, किसी से कोई हम हाँ थोड़ा सा बोली करा है तो क्या करिएगा, जब कुछ लेबर नहीं करना है तो करा कहीं नहीं रखेंगे जी, हैं। ऐसी हम लोग का ज़रूरत कम है, तभी हम लोग में मतलब बातों में वो है, थोड़ा मजबूती है। ज़रूरत बढ़ा लेंगे तो फिर तो उसको पूरा करने में ही हम कमज़ोर हो जाएंगे। तो इस समय जब गिरा था ना सर, बड़ा जान लगा था, मजाक नहीं कर रहे हैं, रियली मेरे को भी बहुत जान लगा था, बहुत जान लगा था। हम बोले अरे भाई साहब हो गया, यहाँ हो गया करेक्शन, ये अभी डाउन ट्रेंड नहीं हुआ है, ये टूटा है, ये सपोर्ट है, बड़ा बाप रे बाप, क्या क्या समझाना पड़ा था, <laughs> आज भी याद है क्या क्या समझाना पड़ा था, वो मेरे को ही पता है। अरे भाई जो गली देखे नहीं वो गली जाके आप लोगों के कारण देखना पड़ता है। लेकिन चलिए भगवान की कृपा है, इज्जत बची हुई है, सलामत है। और फिर वो अगला दिन देखिए ये हुआ, अगला दिन ये हुआ, फिर उसके अगला दिन तो अलग ही है, फिर ये और आज ये, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों फाइनली आईटी अप ट्रेंड में ही है। अब जो आईटी की गिरावट होगी, अब उसकी गिरावट इस लाइन को पकड़ के रखिएगा, जिस दिन इस लाइन से नीचे जाएगी उसकी गिरावट वहाँ से बड़ी होके सीधा सपोर्ट पे आएगा तीस नाइन्टी फोर पे। बहुत अच्छा आईटी स्विंग करवाया है रियल मायने में, तो आईटी ने ही हमको स्विंग दिया है, swing trading आईटी नहीं कराया है, हर किसी का पैसा बनाया है। और आज इस बात को बोल के मैं बहुत अपने आप में प्रशंसित भी होता हूँ। जब भी आईटी के बारे में जब भी बनाता हूँ मैं बहुत प्रशंसा से भर जाता हूँ। कारण इसका टारगेट इतना बड़ा दिख रहा ना, नहीं चल रहा, नहीं चल रहा, दिल नहीं कर रहा है, मिजाज खराब है। जिस दिन चलेगा ना, सही बोल रहे हैं श्रीमान, हवा में रहिएगा फिर आईटी वाले, याद रखिएगा।
ये आग नहीं लगाएगा, ये पटक देगा वहीं पर, बम में पटक देगा, बड़ा का सा परमाणु बम टाइप का। ले लो ससुरा, तुम लोग आग लगाते हो, हम एकदम बम में हिला दिए। बहुत भयानक भागेगा, याद रखिएगा। हालांकि अभी भी अच्छा है, नो डाउट बढ़िया है। और इसका टारगेट जो है ना, मैंने लगाया था, अरे पैंतीस कहाँ गया, और चालीस और है कम से कम, हाँ चालीस का टारगेट है। अब आप लोगों को जो देखिए, जो पुराने हैं वो जानते हैं मेरी आदत, और जो नए हैं वो भी जान जाएंगे। <laughs> कोई ऐसा थोड़ी है कि नहीं जानने के लिए आए हैं, चैनल पे आए हैं तो अच्छा चीज़ ही जानेंगे, ख़राब चीज़ क्या जानेंगे, हटो तुम। हम्म। चालीस तीस परसेंट का है, कोई नहीं, हम वेट करेंगे, आएगा सर, आएगा। अब आप बोलोगे सर क्या ऐसे आएगा, आएगा आएगा बोलते हैं, आई नहीं करता है, खाली आप बोलते रहते हैं। अरे भाई बोलते हैं तो यहाँ से उठ के यहाँ गया ना, इस जगह से बोलते थे तो सत्ताईस पे जब इन्फोसिस का जिस दिन रिजल्ट ख़राब हुआ था, याद है, ये गैप डाउन, ये गैप डाउन, यहाँ क्लोजिंग, फिर अगला दिन एक क्लोजिंग, याद है कि भूल गए? सत्ताईस पे जब आ गया था एक बार तो सब कांप गया था कि सर अब क्या होगा। हाँ क्या बोले थे, कुछ नहीं होगा, आप लोगों को तुरंत प्रभाव में ये बढ़ता हुआ दिखेगा। और आप लोग देखे थे और आप लोग बनाए, प्रॉफिट बनाए, ऐसे बढ़ा, क्या ज़बरदस्त बढ़ा, ज़बरदस्त बढ़ा नहीं, उसके बाद बवालों किया, तो क्या बवाल किया है देखिए। सत्ताईस के बाद इन्फोसिस का रिजल्ट ख़राब होने के बाद जो आया था, उसके बाद आप देख लीजिए यहाँ से तकरीबन आपको सत्रह से अट्ठारह परसेंट का रिटर्न आराम से बना के दे दिया। हमको तो लगता है ज़्यादा दिया होगा। ये देखिए अठारह उन्नीस परसेंट का रिटर्न आपको बना के दे दिया है। IT ये रिटर्न कुछ नहीं बना के दिया है, मेरे से पूछिएगा मैं आपको यही बोलूँगा, ये कोई रिटर्न बना के नहीं दिया है। इसका तो मेरे को जो दिख रहा है ना वो चालीस का दिख रहा है, वो जब दिलवा दीजिए। अब ये तो ये तो कंफर्म नहीं है कि अब ये ऐसे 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 ही चलेगा, चल भी सकता है। कोटक अल्फा में कौन जानता था ऐसा रेल बांधेगा, हैं? कौन जानता था मफांग में ऐसा तूफानी मचाएगा, कौन जानता था मून हंड्रेड एटी नाइन के बाद एटी सिक्स सेवन एक झटके में गया था, याद होगा आप लोगों को। और उसके बाद जो भाग के चढ़ा है एक सौ चौबीस पच्चीस छब्बीस, देखिए ये सब वही लोग जान पाएंगे जो इस चैनल पे हैं, ठीक है। जो नए लोग आए हैं उनको भी हम इनसे जोड़ेंगे और आप इसके गवाह बनोगे। IT, Trident, ये जो दोनों है ना, इस पर अभी प्रॉफिट बुक करना है डिसिप्लिन के साथ, वो ठीक है, लेकिन अब इस पर मेरा पर्सनली व्यू चेंज हो गया है। तो अब आप बोलोगे सर क्या हो गया है? भाई देखो, अब हम लोग को ना देखिए IT में भी पैसा लगा है, हालांकि IT में जब यहाँ से गिरावट हुआ था इस जगह मैंने आप लोगों को प्रॉफिट बुक करवा दिया था, करवाया था कि नहीं करवाया था? अगर नहीं करवाया था तो बोलिए नहीं करवाया था, कमेंट करिए कि नहीं सर आपने प्रॉफिट बुक नहीं करवाया था, हम फंस गए, हम डूब गए, लिखिए, तसल्ली कर हो लीजिए। इससे क्या होगा कि जो नए लोग जुड़े हैं उनको भी एहसास होगा कि नहीं भाई। तो यहाँ पर ही आप लोगों को अलर्ट करके मैंने भी प्रॉफिट बुक किया था, आप लोगों को भी करवाया था। टाइडेंट में भी मैं निकला था और IT में भी निकला था और वहाँ से गिरावट हुई थी और ठीक है, और यहाँ सपोर्ट हो गया था। फिर मैंने यहाँ पोजीशन बढ़ाया, दिखा दूंगा अभी, और फिर अभी ठीक ठाक है, चल रहा है, बढ़िया है। और ये अगला मतलब जो है टारगेट है, इसको मंडे को आपको बत्तीस पचपन आपको आराम से दिख जाएगा, टेंशन वाली बात नहीं है। तो जब तक ये इस लाइन के ऊपर है बिल्कुल अभी अप ट्रेंड है, ठीक है, सपोर्ट लेके चल रहा है तो हमको क्या दिक्कत है। तो बहुत बढ़िया व्यू है, है ना। धीरे धीरे इस पर व्यू मेरा बहुत बढ़िया है, चालीस का व्यू है, आराम से आप लोगों को चालीस तक जाता हुआ दिखेगा, अच्छा खासा परसेंटेज आप लोगों को बनेगा।
तो ये आईटी पे व्यू है। आईटी पे जो मैं बोल रहा था कि मैंने चेंज किया है प्रॉफिट बुक करने का तरीका, कि जो इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट है वहाँ पर ही अब हम लोग देखिए, अब ये स्विंग का आप लोग बोलते हैं ना, चलिए जो आदमी देख लेंगे देख लेंगे, बाकी ढिंढोरा नहीं पीटेंगे हम। अब ये स्विंग का थोड़ा सा एडवांस वर्जन अब आपके सामने मैं बता ही देता हूँ कि मुझे लग रहा है कि अब थोड़ा सा आप लोगों को और अपडेट किया जाए। आईटी और ये टाइडेंट क्लियर है। इस पे जो डिसिप्लिन पता है आप लोगों को पाँच परसेंट का, ये तो कंफर्म है शॉर्ट, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं है, एक साल से प्रॉफिट बना रहे हैं, कहीं कोई समस्या नहीं आ रहा। अब यहाँ आईटी और टीडेंट जो नहीं है अपना टाटा का डिजिटल इंडिया, इन दोनों पे मेरा थोड़ा व्यू चेंज हुआ है, क्योंकि ये बहुत अभी मेरे को लग रहा है कि इसमें मेरे को तीस से चालीस परसेंट दोनों में मेरे को प्रॉफिट मिलेगा। क्लियर, तीस से चालीस परसेंट सुन लीजिए, स्पष्ट बता रहा हूँ, ये मेरे को दोनों में ना कहीं ना कहीं मेरे को लग रहा है कि खींचेगा ये। तो इस प्रॉफिट को हम राइट कैसे करें और इस प्रॉफिट को कहीं हमारे विपरीत मार्केट हो जाए तो हम कैसे करें, दोनों चीज़ को समझना है, है ना। ये नहीं कि तेजी का भी हुआ तो तेजी में हम रहेंगे, हाँ, कहीं नीचे आ गया तो कोई मार्केट का माई बाप है, <laughs> ये चीज़ समझ जाना पड़ता है सर। तो देखिए ऐसे में क्या करना है कि आपको इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट पे, अब मेरा काम है आप लोगों को थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट का आइडिया देता रहूँ, क्लियर है, और सपोर्ट का आपको आइडिया देता रहूँगा। उस पर पोजीशन हल्का करना है और पोजीशन बढ़ाना है, बस ये दो काम करना है। तो आप बोलोगे सर कैसे पता चलेगा, बताइए। तो सुन लीजिए मेरी बात कि देखिए जिस तरह यहाँ पर ही है इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट यहाँ है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट यहाँ था, आपको अभी भी प्रॉफिट है, मेरे को अभी भी प्रॉफिट है, ठीक है ना। देख लेंगे है कि नहीं है, थोड़ा बहुत होगा चाहे नहीं होगा, क्योंकि उसके बाद मैंने फिर बाई किया था इस जगह शायद। तो यहाँ पैसा आपको लगाना है, ठीक है। मान लीजिए आप इस जगह पे, मेरा जिस तरह मैं अपना बताता हूँ, मेरा मान लीजिए तीस हज़ार यहाँ लगा हुआ है, थर्टी के, तो मैं इस जगह थर्टी के मेरा ऑलरेडी होल्ड है, तो मेरा इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट होगा ना, सॉरी रेसिस्टेंट होगा, वहाँ मैं थर्टी के नहीं सेल करूँगा। मैं यहाँ क्या सेल करूँगा, यहाँ मैं फिफ्टीन के को सेल कर दूंगा। क्लियर, समझ हैं कि नहीं समझे? तो आप बोलिएगा अच्छा, मतलब पाँच परसेंट, इसको दो तरीका से समझाता हूँ, पहले रेसिस्टेंट के माध्यम से ये और सपोर्ट के माध्यम से, उसके बाद मैं आपको इसको उसके माध्यम से समझा दूंगा। हालांकि ये वीडियो कुछ और बन गया आईटी के बजाय, तो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आईटी का भी व्यू मिल गया आपको इसमें, और ये भी चीज़ समझ में आ गया कि स्विंग का एडवांस लेवल क्या है। तो आपको थर्टी के में फिफ्टी के ही प्रॉफिट बुक करना है। क्लियर, कहाँ करना है कि जब आप इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट पे आ गए, फिफ्टी के, बाकी फिफ्टी के चलने देना है, उसके बाद वो वहाँ से गिर जाता है। क्लियर, अगर वो गिरता है तो जहाँ इसको सपोर्ट मिलेगा वहाँ पर ही थोड़ा लगाना है, जितना प्रॉफिट बुक किया वो लगा दीजिए, या फिर उसका आधा लगा दीजिए, साढ़े सात लगा दीजिए, और फिर वो नीचे अगर आता आता है तो यहाँ पर ही आप साढ़े सात लगा दीजिए। क्लियर। तो अब आप बोलोगे सर ज़रूरी तो नहीं है ना कि यहाँ से टकराने के बाद वो नीचे ही आए, ये भी बात सही है, हैं? ज़रूरी तो नहीं है कि यहाँ से सर टकराने के बाद वो नीचे यहाँ आए, यहाँ से घूम भी तो सकता है। यस, घूम सकता है, बिल्कुल घूम सकता है, कोई शक नहीं है। तो जब ये वापस इसको रेसिस्टेंट को फेस करेगा और इसके ऊपर अगर क्लोजिंग दे देता है तो जो साढ़े सात रखे हैं ना वो वापस इसमें डाल दीजिए, ठीक है। आपको ये समझ के चलना है कि अब जो इसकी तेजी होगी ना दोनों की, आईटी की और ट्राइडेंट की, तो इसमें पोजीशन नहीं आपको खत्म करना है, पोजीशन आपका रहेगा ही रहेगा। 50% पोजीशन रहेगा, 50% पे प्रॉफिट बुक करिए, अगेन उस पर खरीदते रहिए, एक आपका जिंदा उसमें लगा रहेगा, ठीक है। तो अब आप बोलिएगा अच्छा ये ठीक है, फिर से बता देता हूँ थोड़ा सा आप लोगों को तरीका, नहीं तो उसके बावजूद भी नहीं समझिएगा तो आप लोगों को फिर देसी तरीका एक और ठोक दूंगा <laughs> उसमें तो कंफर्म में समझिएगा। तो यहाँ जो है आप यहाँ पर ही मान लीजिए आपका बाइंग यहाँ से है, चाहे यहाँ से जहीं से भी है, पाँच परसेंट मिलता है ना, तो आपको यहाँ पर ही जो इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट है वहाँ पर ही अपना प्रॉफिट को हल्का करना है, फिफ्टी परसेंट बुक कर लीजिए और फिर वहाँ से नीचे आता है तो आप अपना लगाइए। अदरवाइज जो रेसिस्टेंट आपने माना है उसके ऊपर वो क्लोज देता है, ये मेरा मानने पे नहीं, आपने जो माना है। मेरा पैसा लगेगा तो मेरा रेसिस्टेंट रहेगा, आपका पैसा लगेगा तो आपका रेसिस्टेंट रहेगा, सबको अपना अधिकार है। तो ये जो मेरा रेसिस्टेंट रहेगा, ठीक है, तो अगर इसके ऊपर क्लोजिंग होता है तो साहब वो पैसा वापस उसमें चला जाएगा और मेरा जो लॉट साइज है वापस वो पूरा हरा भरा हंड्रेड का हो जाएगा। और फिर इसके बाद आगे देखते हैं क्या होता है, समझ गए। अगर ये यहाँ से टूटता है तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं, आराम से बर्दाश्त करना है। अगर ये इसके ऊपर जाता है तो फिर वही कार्रवाई करना है कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे पोजीशन कम कर लेना है, प्रॉफिट बुक करना है पार्शियली, और फिर जब वो नीचे आता है, सॉरी इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंट पे, फिर नीचे थोड़ा सपोर्ट पे आता है कहीं भी, तो वहाँ फिर अपना पोजीशन को अगेन बढ़ाना है। आपको आईटी और ट्राइडेंट में पोजीशन खत्म नहीं करना है आने वाला छः महीना के लिए, समझ गए। चलिए बहुत बढ़िया बात है, समझ गए तो अच्छी बात है। देखिए देसी भाषा में अब मैं समझाता हूँ, ये था आपको टेक्निकल भाषा, ये समझ गए तो अच्छी बात है, और नहीं तो देसी भाषा में आइए। देसी भाषा में ऐसा है कि आप पाँच परसेंट का प्रॉफिट पे, पाँच परसेंट दिखने पे प्रॉफिट बुक करते हैं, कोई डाउट तो नहीं है? तो आप बोलिएगा नहीं सर, पाँच परसेंट दिखा हम प्रॉफिट बुक कर लिए। अब नहीं करिएगा, इस पे नहीं करिएगा, इन दोनों पे, आईटी और ट्राइडेंट पे। तो क्या करिएगा, तो जब आपको पाँच परसेंट प्रॉफिट दिखे ना तो उसमें से ढाई परसेंट प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, ठीक है। तो ढाई परसेंट कैसे करिएगा, तो फिफ्टी परसेंट कम करके, यही बात है, चाहे जो समझिए कम करके अपना पोजीशन करिएगा, लेकिन करिएगा पक्का, ये नहीं कि एकदम छोड़ दीजिएगा, करिएगा। अगर वो वापस आपको पाँच परसेंट फिर दिखाता है तो दोबारा प्रॉफिट बुक मत करिएगा, ठीक है, दोबारा प्रॉफिट बुक नहीं करिएगा। तो आप बोलिएगा सर समझे नहीं, फिर से समझाता हूँ। अगर पाँच परसेंट प्रॉफिट दिखाता है आपका जो भी है लॉट के ऊपर, है ना, पाँच परसेंट दिखाया, तो आपने यहाँ ढाई परसेंट प्रॉफिट बुक कर लिया। क्लियर, लॉट को हल्का कर दिया, अब आधा लॉट रह गया। अब यहाँ पर ही दो प्रोबेबिलिटी आती है, एक तो ये ऊपर चला जाएगा और एक ये नीचे चला जाएगा। इस स्थिति में कैसे इसको हैंडल करें तो वो मैं बता देता हूँ कि अगर पाँच परसेंट से ऊपर जाता है, साढ़े सात जाता है, ठीक है, पाँच परसेंट से ऊपर जब जाता है, साढ़े सात जाता है, तो आपको अगेन सुन लीजिए, आपको अगेन जो प्रॉफिट बुक किए थे ढाई परसेंट का वो वापस से उसमें डाल देना है। तो आप बोलेगा सर इसमें फ़ायदा क्या होगा, इसमें ये क्या होगा, अरे ये सब दिमाग मत लगाइए। <laughs> क्लियर बता रहा हूँ, ये सब दिमाग मत लगाइए, नहीं तो झूठ मूठ का फजल हो जाइएगा। जितना बता दिए जब ग्राउंड में करिएगा ना तो आपको फ़ायदा अपने आप पता चल जाएगा, और नहीं तो जो आपको करना है वो आप कर लीजिए, हमको कोई इंटरेस्ट नहीं है, हम अपना बता रहे हैं, काहे तो हमसे भी रजिस्टर क्या बोलते हैं उसको, रजिस्टर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से जब आप ये जब साढ़े सात गया ना तो आपका ढाई परसेंट यहाँ पर ही जो बुक किए हैं लग जाएगा। अरे दम है तभी तो आपका वो जो पाँच से ऊपर गया साढ़े सात में, जब वो ढाई वहाँ लगेगा तो आपका ऑटोमेटिक है जो ये पाँच परसेंट जो प्रॉफिट था और साढ़े सात वो कम होकर आपको पोर्टफोलियो में पाँच परसेंट वापस दिखने लगेगा, ठीक है। पाँच परसेंट दिखने लगेगा ना कि नहीं दिखने लगेगा, चाहे उससे कम दिखने लगेगा। फिर उसको जब वो पाँच परसेंट जाएगा तो आप उसमें फिर अपना मूड बनाइएगा। चीज़ को बताने के लिए मैंने एक आपको तरीका बताया, ये जब आप ग्राउंड में करिएगा ना आप समझ जाइएगा, मैं बार बार कहता हूँ। मान लीजिए आपका एक लाख है, ठीक है, तो अभी पोर्टफोलियो में दिखा देता लेकिन चलिए दिखाऊंगा बाद में। ये पाँच परसेंट आपको बेनिफिट हुआ, पाँच हज़ार रुपया आपने इस पर ढाई हज़ार रुपया बुक कर लिया। कितना बुक कर लिया, ढाई हज़ार रुपया, है ना, इतना मतलब बुक कर लिया, ढाई हज़ार बुक कर लिया, क्लियर है। अब ये कितना बच गया, ढाई हज़ार बच गया। आपके पास अमाउंट ये कितना रह गया, तो पचास के रह गया और पाँच परसेंट, तो ये आपको ढाई हज़ार आपके पास रह गया, ठीक है, इतना ही रह गया। अब ये जब पचास जो है ये परसेंटेज बढ़ के सेवन पॉइंट फाइव होता है तो आपका पचास पे प्रॉफिट आपको कितना हो जाता है, सैंतीस सौ पचास। तो आपको पाँच पे जब गया रसिस्टेंट पे तो आपने प्रॉफिट बुक किया ढाई परसेंट, ठीक है, आपने बुक तो किया फिफ्टी परसेंट, लेकिन अपना पैसा जो है उसमें से अपना फिफ्टी परसेंट ही निकाला, तो पाँच परसेंट तो उस पैसे पे तो किया। मान लीजिए एक लाख रुपया है तो पचास हज़ार पे तो आप पाँच परसेंट लिए ना, और पचास हज़ार उसमें छोड़ दिए, ठीक है, समझ गए कहानी। अब वो जब उस पर साढ़े सात परसेंट दिया, आप उस जगह वापस आप पचास हज़ार रुपया अगेन डाल दिए, तो फिर वहाँ क्या हुआ, तो वहाँ आपका परसेंटेज कम हो गया, जो सेवन पॉइंट फाइव था वो घट के आ गया आपको कितना, थ्री पॉइंट सेवन फाइव इस जगह आ गया। जब आप उसमें वापस पचास हज़ार डाल दिए तो आपका परसेंटेज घट गया, लेकिन प्रॉफिट यही दिखाएगा, बात समझिए, प्रॉफिट यही दिखाएगा, परसेंटेज घट गया है, क्लियर है। और फिर जब आपका ये 3.75 से बढ़ के जैसे डेढ़ परसेंट सवा परसेंट बढ़ के पाँच गया, अगेन वहां पर ही आप काट दीजिए फिफ्टी परसेंट। अगेन जैसे मान लीजिए एक लाख है और 3.5 से वो फाइव परसेंट किया, अगेन सेम यही कहानी, उसमें फिफ्टी परसेंट बुक कर लीजिए, फिर आप पचास के छोड़ दीजिए और उस पर पाँच परसेंट आपको thirty seven point five zero रह गया, रहा कि नहीं रहा? तो आधा आदमी को, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव कहाँ रह गया, ये ये मतलब ढाई हज़ार रह गया, टू पॉइंट फाइव के रह गया। क्लियर हुआ बात? तो ये चीज़ आपको अब करना है एडवांस में। डाउन जाएगा तो उसको भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। फिलहाल आप लोग इस चीज़ को समझ गए होंगे, ऐसा मेरा अनुमान है। ये काम करने के लिए आपको कोई चार्ट देखने की जरूरत नहीं, कुछ नहीं देखने की जरूरत है। जिस तरह हम पाँच परसेंट का अपना बताते हैं उसी तरह है कि आपको जो फर्स्ट बार में पाँच परसेंट मिल गया तो यहाँ आपको अपने जो अमाउंट का भागा दो, फिफ्टी परसेंट बुक कर लेना है। अमाउंट का पाँच परसेंट का तो आप तो बुक करोगे ही करोगे। जिस तरह एक लाख का है तो आपको एक बटा दो पचास हज़ार का आपको प्रॉफिट बुक कर लेना है, ढाई हज़ार रुपया घर ले आना है। क्लियर? अब जब ये साढ़े सात जाता है तो वापस आप उसमें पैसा अपना टेक के जो पचास के था उसको वन, वन लाख कर देना है। क्लियर है? बस। और जैसे ये परसेंटेज जब आप वन लाख करिएगा तो ये सेवन पॉइंट फाइव से घट के थ्री पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा। ठीक है? और जैसे ये परसेंटेज आपको फाइव परसेंट पे जाता है, सवा परसेंट बढ़ के, अगेन सेम प्रोसीजर, ढाई हज़ार रुपया आप बुक कर लीजिए अपने वन लाख के उस पर, उस पर पचास हज़ार अगेन भेज देना है। ये है अप ट्रेंड में हल्का हल्का प्रॉफिट बुक करके ट्रेड को आगे की तरफ शिफ्ट करना। इस बार के लिए इतना ही काफ़ी है, नहीं तो ज़्यादा होना माथा में झोल हो जाएगा। नीचे में भी सेम कंडीशन इसमें करना है, नहीं तो नीचे में लॉट साइज को जो हमारा चल रहा है पाँच परसेंट डाउन पे वही सबसे बेटर है। तो आप समझ सकते हैं तो समझ के चलिए, और इन दोनों ईटीएफ पे आपका व्यू पॉजिटिव की तरफ होना चाहिए, है ना। और बाकी अभी नैस्डैक वगैरह भी ठीक ठाक है तो सब तो अलग बात है, ये सब ज़्यादा मायने नहीं रखा है। लेकिन वर्तमान समय में मैं ट्राइडेंट और ट्रिडेंट और आईटी दोनों पे काफ़ी बुलिश हूँ। ये आप छः महीना का समय दीजिए, आपको अच्छा प्रॉफिट बना के देंगे। तो आशा करता हूँ कि स्विंग का जो एडवांस वर्जन है आईटी के माध्यम से मैंने आपको समझा दिया। एक्चुअली मैं वीडियो बना रहा था कुछ और और बन गया कुछ और, तो कोई बात नहीं, हम लोग ऐसे ही हैं, है ना। हम लोग कोई बहुत बड़ा वो नहीं ना जी, टीचर उचर नहीं, हम तो बनाने गए थे आईटी का, उसी में मूड कर गया। हम बोले चलो आज हम स्विंग का एडवांस वर्जन थोड़ा सा बता देते हैं। और ये बहुत कारगर है, जितना भी म्यूचुअल फंड है, जितने भी बड़े पैसे लेके चलते हैं लोग, वो कभी पूरा पोजीशन खाली नहीं करते हैं, तो इसका आप लोग ध्यान रखिए। मैं तो इसलिए खाली करवा रहा था और कर रहा था, आप लोगों को दिखा रहा था कि एक भरोसा, भाई रिटेलर है क्या है ना, रिटेलर क्या होता है ना कि जब तक वो देखेगा नहीं ना, समझेगा नहीं, सब कुछ कागजे में हम आपको नहीं समझा सकते। इसीलिए हम एक छोटा सा एक विधि पाँच परसेंट तीन परसेंट पे डेढ़ साल से आप लोगों को प्रॉफिट बुक करवा रहे हैं, ठीक है। अब जो मैंने विधि बताया है ये हर ईटीएफ पे लगाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि भारत की तेजी साहब बात मानिए बहुत बड़ी है। गिरावट उरावट ये सब चलता रहेगा, ये सब अपॉर्चुनिटी मिलता रहेगा, लेकिन इसकी तेजी को ना आप हम भांप नहीं पा रहे। मेरे नज़र से देखिएगा तो कुछ और है, किसी और के नज़र से देखिएगा तो मुझे पता नहीं, लेकिन मेरे नज़र से बहुत तेज़ी है साहब। अभी भी निफ्टी यहाँ से जो लेवल बताया जा रहा आने वाला पाँच साल में, निफ्टी यहाँ से कम से कम तो पाँच गुना तो मिनिमम है।
सुन लीजिए, अगर नहीं विश्वास है तो जैसे मफांग भाग के वहाँ गया, उसका मेरा पुराना वीडियो देखिए, मून हंड्रेड का जाके मेरा प्लेलिस्ट में पहले का वीडियो देख लीजिए। जब 89 पे था तो हम ठोक के बोलते थे अरे भाई 125-26 जाएगा, और उस समय आप लोग फिर पूछिएगा कि सर यहाँ निवेश करे कि नहीं करे। जाके देखिए वीडियो, जो जो ईटीएफ को धरे हैं, निफ्टी को देख लीजिए 173, 163, 183, बाप रे बाप, अभी 183 पे गया, कितना दम लगाना पड़ा, देखिए आज कहाँ चला गया। हम बोलते थे अरे 220 जाए करेगा, चला गया। तो वही चीज़ है दोस्तों, इसीलिए अब जो तेज़ी यहाँ बनेगा ना, तो इस तेज़ी को हम लोग को इस तरह से ट्रेड करना है। आशा करता हूँ बात समझ गए होंगे, नहीं समझ गए होंगे अगेन समझा दूंगा, आराम से वीडियो देखिए और समझिए, क्योंकि रात को इस वीडियो को मैं बहुत बनाने कुछ गया था आईटी पे भी, लेकिन यहाँ मेरे को इस चीज़ को बताना पड़ गया, तो कोई बात नहीं, इसको आप लोग लाइफ में आनंद दीजिए और इस विधि से निश्चिंत रहिए, पैसा हंड्रेड परसेंट बना है और बनेगा। बस इतना ही कहकर अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।